गाइस व्हाट्सअप ब्रो, मैं आ गया हूँ आपके चैनल पे फिर दोबारा से लेके एक नई वीडियो जिसका मेन मोटिव होगा आपको आज बताना यूनिट टू का लास्ट टॉपिक और एक साथ में आपके लिए बना हुआ हुआ DAGMAR approach. तो सर ये दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन पेपर में आना ही आना है और बाई चांस दोनों ही नहीं आए तो आपका एडा थ्योरी तो आनी ही होगी ही होगी। और इस वीडियो के बाद मैं आपको बताऊंगा यूनिट नंबर फाइव और आपका इस तरीके से कर दूंगा सिलेबस फिनिश। तो दोस्त सॉरी आपके लिए थोड़ा मैंने लेट कर दी वीडियो, आपके मैसेज पे मैसेज आ रहे थे, लेकिन सॉरी क्योंकि मेरे को ऑफलाइन पढ़ाना होता है इसलिए मैं थोड़ा सा जो था बिजी था, ठीक है। तो चालू करते हैं भाई आज के बारे में यूनिट टू का लास्ट टॉपिक जिसका नाम है एडवर्टीजमेंट कॉपी। आपसे भाई कोई कहता है एडवर्टीजमेंट कॉपी क्या है, तो भाई आपको पता है स्कूलों में कॉपी क्यों बनवाते हैं, जबकि बुक में तो सब लिखा होता है। क्योंकि स्कूल में कॉपी को लिखवाने, कॉपी में लिखवाने का रीज़न ये होता है ताकि बच्चे को जो है एक प्रूफ भी हो कि भाई क्या चीज़ हुई है, है ना। ये तो होता है कि भाई जो लिखा है उसे एक दो बार लिख लेंगे तो माइंड में सेट हो जाएगा। और दूसरी बात यार, लिखने से प्रैक्टिस ही तो बन रही है। तो ऐसे ही आपसे क्या होता है, एडवर्टीजमेंट कॉपी बनती है। एडवर्टीजमेंट कॉपी क्यों बनती है? एडवर्टीजमेंट करने से पहले पहले पूरा डिस्क्रिप्टिव में लिखा जाता है मेरे भाई, उसके बाद ही जाके क्या होता है हमारा ये एडवर्टीजमेंट होता है, ठीक है। तो आपसे कोई पूछता है सर आज का टॉपिक क्या है, एडवर्टीजमेंट कॉपी। एडवर्टीजमेंट कॉपी होती क्या है? फर्स्ट क्या लिखा है, it is the text used in the advertisement. ये वो टेक्स्ट होता है जो यूज़ किया जाता है एडवर्टीजमेंट में, चाहे वो तुम्हारा प्रिंट हो, रेडियो या टेलीविज़न हो। इनमें जो बातें बोली जाती है पहले क्या होती होगी, लिखी जाती होगी। अगर कोई स्पीच देता है तो पहले उसे लिख के देखता है कि भाई मेरे से कुछ गलत ना निकल जाए, पक्की बात है ना। तो एडवर्टीजमेंट कॉपी वो टेक्सचुअल प्रेजेंटेशन होता है जो किसी प्रिंट, किसी मीडिया, किसी ऑडियो विजुअल, जो मैंने आपको टैब बताए थे, उनको करने से पहले किया जाता है। ये बात क्लियर हो गई। क्या बोलोगे, एडवर्टीजमेंट कॉपी वो कॉपी होती है जिसमें हम एडवर्टीजमेंट की इंफॉर्मेशन को भाई लिखते हैं। नहीं लिखोगे तो क्या होगा, एकदम से बोलोगे तो एक आधा अल्फाज उल्टा हो सकता है, और ये तो पूरी इंडिया देखती है, पूरा वर्ल्ड देखता है, ग्लोब देखता है, तो दिक्कत हो जाएगी ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, एडवर्टीजमेंट कॉपी एक ऐसा टेक्स्ट होता है जो यूज़ किया जाता है इसमें, एडवर्टीजमेंट में। ये बात क्लियर हो गई, बहुत बढ़िया। अब आते हैं भाई एडवर्टीजमेंट के टाइप क्या होते हैं, एडवर्टीजमेंट कॉपी के टाइप्स क्या होते हैं। जब आप इसे लिखते हो तो आपके मन में क्या भावना होती है, तो पहला होता है भावना सजेस्टिव। क्या होता है, सजेस्टिव। दोस्त मैं कभी इसके अंदर यहाँ लिखता नहीं हूँ, क्यों? क्योंकि मेरा काम आपको रटवाना नहीं, समझाना होता है, और पेपर में समझा हुआ याद रहेगा, रटा हुआ याद बिल्कुल नहीं रहेगा। तो दोस्त बार बार वीडियो देखने का, दिखाने का रीज़न क्या है कि आप जो है इन चीज़ों को बार बार देखो और अपने माइंड में सेट कर लो। तो पहला पॉइंट है सजेस्टिव, नाम से बोलता है विचार देना, जो किसी चीज़ को सजेस्ट करता हो, है ना। तो आपसे कोई पूछा सजेस्टिव कॉपी कौन सी होती है, तो आप बोलोगे भैया सजेस्टिव कॉपी वो कॉपी होती है जो आपको सजेस्ट करता है कि भाई आप एडवर्टीजमेंट करवा रहे हो ना, तो आपको इस विचार पे ज़्यादा जोर डालना है। जब आप कभी लिखोगे तो सजेस्टिव कॉपी वो कॉपी होगी जो सजेस्ट करता है आपको किसके बारे में, उस प्रोडक्ट के बारे में कि आखिर ये क्यों हो रहे हैं। अगर मैं एडवर्टीजमेंट करवा रहा हूँ च्यवनप्राश का तो क्यों क्यों ले भाई इसे सब लोग, इस चीज़ के बारे के लिए, ठीक है। सेकंड एक्सपोजिटरी। एक्सपोजिटरी का मतलब क्या होता है, एक्सपोज कर देना, खुलासा कर देना। तो वो एडवर्टीजमेंट कॉपी जिसे लिखते समय हमारा मेन मोटिव होता है कि प्रोडक्ट को खोल दो, पूरी इन्फॉर्मेशन दे दो, उसे क्या बोलते हैं हम, Advertisement expository copy, is it clear? Third, institutionary copy. Institutionary copy क्या होती है? ये कहती है भाई प्रोडक्ट के बारे में बताओ, लेकिन पहले कंपनी के बारे में बताओ लोगों को। किसके बारे में बताओ? कंपनी के बारे में। तो वो जो आपको ज़्यादातर अपने पर फोर्स सकती है कंपनी के बारे में बताने के लिए। जैसे जब सियाराम, अ, होता है, ऐड आता है कपड़े का, तो ज़्यादातर वो कंपनी का ज़्यादा बकवास करते हैं, ना कि क्वालिटी का। ये बात तो मानते हो ना? तो वो क्या है? इंस्टीट्यूशनरी। और एक होता है ह्यूमन इंटरेस्ट। ऐसे एडवर्टीजमेंट जो ह्यूमन का इंटरेस्ट बना के रखे एडवर्टीजमेंट में, उस बात पे भी जोर डालती है, तो उसे क्या बोलते हैं? Human interest copy. तो भाई यहाँ तक समझ में आया। अब यहाँ को दोबारा लेके चलते हैं तो वापस से। आपसे किसी ने पूछा एडवर्टीजमेंट कॉपी क्या होती है, तो आप क्या बताओगे कि एडवर्टीजमेंट कॉपी वो कॉपी होती है जिसमें हम एडवर्टीजमेंट करवाने से पहले चीज़ों को टेक्सचुअली लिखते हैं, ठीक। जो चार तरह के होते हैं, सजेस्टिव जो सिर्फ सजेस्ट करता है प्रोडक्ट के बारे में, दूसरा क्या होता है एक्सपोजिटरी जो पूरा एक्सपोज करके चलता है, पूरी बारे में डिटेल में लेके चलता है। नंबर तीन इंस्टीट्यूशनली जो ज़्यादातर प्रोडक्ट के बारे में नहीं कंपनी के बारे में बताता है। और नंबर चार ह्यूमन इंटरेस्ट, वो एडवर्टीजमेंट कॉपी जब लिखते समय हम देखें कि बंदों का इंटेंशन क्या हो, इंटरेस्ट बना रहा है उसमें एडवर्टीजमेंट में, ठीक है। पेपर में भाई अब तुम कहोगे इसके अंदर क्या लिखें, दोस्त जो मैंने बताया ये और फिर एग्जाम्पल दे के लिख सकते हो, क्योंकि ये आपका कॉन्सेप्चुअल के साथ साथ क्या है, हिंदी की तरह है एक तरीके से, इंग्लिश, इंग्लिश वाला तो इंग्लिश, हिंदी वाला तो हिंदी। और दोस्त कोई हिंदी में अगर लिखेगा तो पॉइंट इंग्लिश में लिख के एक्सप्लेन कर देना, हिंदी में कोई बड़ी बात नहीं है, तो कोई डाउट। अब अगला क्वेश्चन होता है भाई चलो हम कॉपी बनाने बैठ गए, कॉपी बनाते समय हमें क्या क्या ध्यान रखना चाहिए? तो आप बोलोगे सर जब भी आप कभी एक अच्छा एडवर्टाइजमेंट कॉपी बनाओगे तो सबसे पहली बात वो पर्सनल होना चाहिए। पर्सनल मतलब जिस प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो उस प्रोडक्ट के बारे में होना चाहिए पर्सनली। ये नहीं कि तुम पूरे मोहल्ले पड़ोस के प्रोडक्ट के बारे में बता रहे हो कि भाई हमारा ऐसा तो उसका तो वैसा भी है, ये बताना नहीं है। तो पर्सनली आपके बारे में होना चाहिए। कन्फर्मिटी, जो बात है एडवर्टीजमेंट में वो बात होनी चाहिए, कन्फर्मिटी होनी चाहिए। ये नहीं कि इससे तुम ये हो सकते हो, जैसे हमने बताया फेयर लवली लगाने से गोरा हो जाते हैं, हो जाते हैं या हो सकते हैं में अंतर होता है ना। कन्फर्मिटी होना चाहिए आपका अब जो एडवर्टीजमेंट है। क्लैरिटी, कोई भी उसमें जो है झोल झाल नहीं होना चाहिए कि ये बात होगा दस दिन बाद पंद्रह दिन बाद, ऐसा कुछ होना नहीं चाहिए, एकदम निश्चित क्लियर स्पष्ट रूप से होना चाहिए। फिर अगला एप्ट। एप्ट का मतलब क्या होता है बताओ सर। एप्ट वर्ड को आप ऐसे यूज़ कर सकते हो कि भाई एक जब कभी गुड एडवर्टीजमेंट कॉपी बनाई जाती है तो एप्ट होनी चाहिए। एप्ट मीन्स एक्शन में होनी चाहिए, कैसे होनी चाहिए? एक्शन में, एग्जिस्ट होनी चाहिए। और लास्ट ऑनेस्टी, भाई ईमानदारी से अगर लिखोगे कॉपी तो बढ़िया है, झूठा लिखोगे तो चलेगा नहीं है। तो ये था हमारा क्या आपका एडवर्टीजमेंट कॉपी। इसके अलावा तुम्हारे टेन ईयर में बहुत सारी बात दे रखी है, फ़ायदा नहीं है, खामों का टाइम वेस्ट करोगे। तो अगर आपको एडवर्टीजमेंट कॉपी का टॉपिक समझ में आया हो तो अच्छी बात है। और अब नया टॉपिक बताता हूँ आपको, DAGMAR approach, जिसके लिए तो बच्चे बहुत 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 बार फेस कर रहे थे व्हाट्सएप पे भी, DAGMAR approach, DAGMAR approach क्या होती है। तो हम समझते हैं DAGMAR approach होती क्या है। ब्रदर होता क्या है, एडवर्टीजमेंट करवा रहे हैं, ठीक है, हम एडवर्टीजमेंट करवा रहे हैं, एडवर्टीजमेंट करवाने का फ़ायदा क्या है? तो आप बोलोगे सरकार एडवर्टीजमेंट कराने का फ़ायदा ये है कि लोग हमारी सेल को बढ़ाते हैं। तो लेकिन अगर इस बात को आप कैसे समझोगे, तो आप बताओगे सर DAGMAR approach जो है नंबर वन ये एक मॉडल है। क्या एक मॉडल? DAGMAR approach एक मॉडल है जो सेल्स को इंक्रीज करने में, एडवर्टीजमेंट कराने में हमारी हेल्प करता है। कैसे?
तो ये बोला है this model described by Russell H Cowley in 1961। Russell H Cowley ने 1961 में DAGMAR approach को प्रोपगेट किया था, प्रतिपादित किया था। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। नंबर दो, इन्हें डिस्क्राइब करें 52 एडवर्टीजमेंट गोल इन गुड्स। अगर वस्तु के बारे में दिखाया तो इसने आपको बावन, बावन सिद्धांत बताए हैं, उद्देश्य बताए हैं किसके, एडवर्टीजमेंट वस्तु के, कोई दिक्कत तो नहीं है। नंबर तीन, ये फोर्स करता है सेल को इंक्रीज करने में यूज़ करके बहुत सारे कॉन्सेप्ट। भाई DAGMAR approach का मेन मेन रीज़न क्या था कि ज़्यादा से ज़्यादा वो एक्सप्लेन कर सके किसके बारे में, कि भाई मेरे कि आखिर प्रोसीजर क्या है सेल को बढ़ाने का, कोई डाउट। फिर ये कह रहे हैं इन्होंने क्या करा, जब DAGMAR approach जी ने, जी इनका नाम हमारा रसल एच कॉले था, इन्होंने बोला भाई देखो DAGMAR approach इस बात पे प्रोपगेट करती है कि भाई बनाई गई थी कि भाई एडवर्टीजमेंट कराने का बेनिफिट होना चाहिए, हर बंदा एडवर्टीजमेंट करा रहा है, अपना पैसा फूक रहा है, क्यों, ताकि सेल बढ़े। तो सेल कैसे बढ़ेगी, जब आप क्या करोगे, एक तरीके से मेंटेन करोगे करेक्ट इन्फॉर्मेशन। कैसे करोगे, करेक्ट इन्फॉर्मेशन, कि अगर आपकी एडवर्टीजमेंट देखो एक बंदा भी आता है तो उस बंदे को भाई फील हो कि हाँ जो बताया था वही है, पक्की बात। फिर उन्होंने बताया कि आप इसमें फोर पी को एक्सप्लेन करना, किसको करना है एक्सप्लेन, फोर पी को। अब फोर पी क्या होते हैं, फोर पी मतलब product, place, price, promotion. Product, price, place, promotion, आप इन्हें एक्सप्लेन कर देना। अब क्या डैगमार जी ने बोला था कि भाई प्रोडक्ट से रिलेटेड हर इंफॉर्मेशन सेटम सेट हो, प्राइस से रिलेटेड अगर बात करें तो वो जेन्युइन हो, डिस्काउंट विस्काउंट जो काटना काटो, लेकिन एडवर्टीजमेंट करो। प्लेस, प्लेस का मतलब भाई सीधी बात है, आप कैसे ना कैसे अवेलेबिलिटी ऐसी रखो कि जो बंदा आए तुरंत तुरंत सामान मिले। और लास्ट प्रमोशन, प्रमोशन तो तुम्हें पता है एडवर्टीजमेंट में क्या है, प्रमोशन का एक पार्ट है। तो दोस्त DAGMAR approach जो तुम लिख दोगे तो तुम्हें पूरे के पूरे नंबर देगा। तो ये होता है तुम्हारा DAGMAR approach, को डरने की जरूरत नहीं है। कैसे पढ़ोगे, number one DAGMAR approach sir क्या नाम था उनका, रसल एच कॉले ने 1961 में दिया था। फिर DAGMAR approach जो थी इसका मेन था बावन तरीकों के उद्देश्यों को पूरा करना वस्तु के। नंबर तीन भाई इसका मेन फोर्ट था, मेन मोटिव था कि सेल को बढ़ाना with the help of advertisement. अब एडवर्टीजमेंट से कैसे बढ़ाओगे, तो नंबर वन हमने चार पी पे ध्यान रखा, किस पे ध्यान रखा, चार P. P for product, P for place, price, promotion. Product, place, price, promotion. Product, place, price, promotion. Product से संबंधित हर इन्फॉर्मेशन क्लियर, प्राइस से रिलेटेड चाहे डिस्काउंट दो कुछ भी करो, अभी हमें तो अट्रैक्ट करना है। प्लेस भाई अवेलेबिलिटी हो, मतलब पर्याप्तता हो, और लास्ट प्रमोशन कि भाई किसी भी तरीके से एफर्ट अपनाओ, लेकिन DAGMAR approach जी के हेल्प से सेल को बढ़ाओ। और यहाँ पे आपकी होती है यूनिट टू खत्म विद में एक न्यू इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो भाई अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको सब फॉलो करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, जितना हो सके बताओ, क्योंकि कल तुम्हारा पेपर और मैं चाहता हूँ इस पेपर में फुल ऑफ फुल मार्क्स आए। और दोस्त आज शाम से प्रॉमिस है भाई, क्योंकि परसों पेपर आपका मैक्रो का भी है, किसी भी बच्चे को दिक्कत नहीं आने दूंगा मैक्रो में, ये मेरा वादा है। न्यूमेरिकल से लेकर थ्योरी से लेकर हर चीज़। तो भाई अकाउंट से बने रहिए इस जो आपका यूट्यूब चैनल इससे बने रहिए और आपको सारी इन्फॉर्मेशन आराम से मिल जाएगी, ठीक है। तो भाई इस यूनिट के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ उसी जोश के साथ। और अभी तो मैं आपको देने वाला हूँ यूनिट नंबर फाइव। तो भाई यहाँ तक कोई डाउट? पक्का इसे अच्छे से समझना और पढ़ने का अच्छा तरीका, हेडिंग लिख लो अपने आप बनाओ, हेडिंग लिखो अपने आप बनाओ, ठीक जाओगे भाई, नंबर आएंगे फुल, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।